खबरों में अब आगे बढ़ेंगे। हिमाचल प्रदेश में ज्वालामुखी मंदिर में गैर हिंदू समुदाय के दो व्यक्तियों की नियुक्ति पर बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने एक ट्वीट कर सवाल खड़े किए हैं। सुब्रमण्यम स्वामी ने ट्वीट में आरोप लगाया कि हिमाचल सरकार ने ज्वालामुखी शक्तिपीठ में गैर हिंदुओं को नियुक्त किया है। सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा कि प्रदेश सरकार ज्यादातर मंदिरों के प्रशासन को टेक ओवर कर चुकी है। अब राजनेता और सरकारी बाबू हिंदू मंदिरों को चलाएंगे और मंदिर प्रशासन सीधे सीएम के अधीन आता है। सुब्रमण्यम स्वामी के ट्वीट के बाद कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष कुलदीप सिंह राठौर ने बीजेपी और जयराम सरकार पर निशाना साधा है। कुलदीप राठौर ने कहा कि मुख्यमंत्री को इस मामले में जवाब देना चाहिए। उधर हिमाचल प्रदेश के सीएम जयराम ठाकुर ने पलटवार करते हुए कहा कि यह नियुक्ति कांग्रेस के शासन के समय 2017 में हुई थी, जो तीन साल के बाद स्थायी हो गए थे। ट्रस्ट के अंदर ही उन्हें दूसरी जगह ट्रांसफर किया गया है, लेकिन इसको लेकर विवाद अब शुरू हो गया है। और ये ट्वीट देखिए किया गया सुब्रमण्यम स्वामी की तरफ से हिमाचल सरकार को घेरते हुए सवाल उठाए हैं हिमाचल सरकार पर इस नियुक्ति को लेकर सुब्रमण्यम स्वामी ने। उन्होंने कहा कि टेक ओवर कर चुकी है, अब राजनेता और सरकारी बाबू हिंदू मंदिरों को चलाएंगे। सरकार मंदिरों का जो प्रबंधन है उसे टेक ओवर कर चुकी है, जो कि गलत है। इस तरह का ट्वीट करते हुए इस पूरे मामले पर सवाल उठाए गए हैं सुब्रमण्यम स्वामी की तरफ से। दो गैर हिंदुओं की नियुक्ति से जुड़ा है पूरा मामला। हालांकि इस पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर अपनी सफाई, सफाई भी दे चुके हैं। उन्होंने कहा कि 2017 में कांग्रेस के शासन के दौरान वो नियुक्ति हुई थी और अब जो प्रोसेस था वो सिर्फ आगे बढ़ा है।
पर्टिकुलर एक धर्म से जुड़ा हुआ वो मंदिर है, उसमें दूसरे समुदाय के लोगों को रखना व्यवहारिक व्यवहारिक कई बार होता नहीं है। तो इसलिए हमने वहां तुरंत जो है उनको जो है, क्योंकि उनको रिमूव नहीं कर सकते कि कॉन्ट्रैक्ट पॉलिसी के अंतर्गत वो रेगुलर हो गए और उसके बाद उनकी कहीं और जगह शिफ्टिंग की है और जगह उनको रखा गया है। दो हज़ार सत्रह में कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, कांग्रेस ने जो है वो मंदिर में जो है इस प्रकार से अपॉइंटमेंट्स की और ये एक सचमुच में एक बड़ा जो है वो जांच का भी विषय है और ये चिंता का भी विषय है।
कोई धार्मिक स्थल को लेकर टिप्पणी की है, क्योंकि हिमाचल में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, तो ये जवाब तो भारतीय जनता पार्टी की जो हिमाचल की सरकार है उनका बनता है, लेकिन अभी तक हिमाचल की सरकार ने कोई जवाब नहीं दिया, क्योंकि यह मामला भारतीय जनता पार्टी का अंदरूनी मामला है। अब देखते हैं भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है वो क्या जवाब देती है, उसके बाद हम अपनी प्रतिक्रिया देंगे।
और इस पर सीधे मेरे साथ अमन भारद्वाज जुड़ गए हैं हमारे संवाददाता। अमन, दर्शकों की जानकारी के लिए बताइए क्या है ये पूरा मामला जिस पर सियासत भी अब शुरू हो गई है?
देखिए अंजलि, कांगड़ा के अंदर पड़ते, कांगड़ा जिले के अंदर पड़ते ज्वालामुखी जो ज्वालाजी टेम्पल है, उसके उसका ट्रस्ट का ये मामला है जिसमें दो जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं उनकी नियुक्ति की गई और वो सत्रह, दो हज़ार सत्रह में नियुक्ति की गई थी और पंद्रह से अठारह के बीच एक ऑर्डर फिर से उनके लिए जारी हुए, जिसमें क्योंकि तीन साल के कार्य के बाद, कॉन्ट्रैक्ट के बाद उनको पक्का कर दिया जाता है, रेगुलर उनको कर दिया जाता है। तो जब ये मामला सामने आया तो इस पर कहीं ना कहीं जो subramanian स्वामी है राज्यसभा सांसद, उनके ट्वीट के बाद प्रदेश की राजनीति सरगर्म आई जो, और उसके बाद जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं उन्होंने सवाल खड़े किए कि, कि क्यों ऐसा है कि भाजपा अपने ही सांसद के जवाब में कोई जवाब नहीं दे रही है, क्यों मुख्यमंत्री चुप हैं, इस पर जवाब देना चाहिए क्योंकि आस्था से जुड़ा हुआ मामला है और प्रदेश के अंदर देवभूमि हिमाचल को कहा जाता है। तो ऐसे में अगर एक हिंदू समुदाय से जुड़े, हिंदू धर्म से जुड़े मंदिर के अंदर अगर दो व्यक्ति ऐसे हैं जो और समुदाय के और वो लंगर हॉल में भी जाते थे और वो सब कहीं मंदिर परिसर में भी जाते थे, क्योंकि यूपी के अंदर पिछले दिनों मामला सामने आया, दिल्ली के अंदर मामला सामने आया कि हिंदू धर्म से जुड़े किस प्रकार से दूसरे समुदाय के लोगों की जो कार्यशैली थी उस पर सवाल खड़े हुए, जिसके बाद हिमाचल पर इसका असर देखने को मिला। हालांकि मुख्यमंत्री द्वारा ये दलील दी गई है कि दो हज़ार सत्रह में जब नियुक्ति की गई थी तो कांग्रेस के टाइम की वो नियुक्ति है और कुदरती अभी तक क्योंकि इसको कोई छेड़छाड़ सरकार ने इसमें नहीं की, लेकिन वो खुद ही तीन साल के अंदर रेगुलर हो गए और मुख्यमंत्री ने तो यहां तक कहा कि अब उनको कोर्ट भी नहीं हटा सकती है वहां से, लेकिन उनको कार्य कोई और सौंप दिया गया है जिससे जो धार्मिक भावनाएं हैं, आस्था से जुड़ी हुई भावनाएं हैं, वो आहत ना हो। हालांकि जो वहां के लोकल लीडर्स हैं उनके द्वारा तीस से पैंतीस कंप्लेंट्स भी इससे पहले की जा चुकी हैं कि ऐसे करके दो समुदाय, अलग समुदाय के लोग जो हैं वो इस ट्रस्ट में जुड़े हुए हैं, क्या उनको, उन पर कई सवाल खड़े हुए थे। डीसी कांगड़ा के ऊपर कई कंप्लेंट्स जो हैं वो दी गई थी, लेकिन आ, सरकार ने जब इस ट्वीट का देखा और देखा कि सवाल जो है प्रदेश सरकार पर खड़े हो रहे हैं तो उसको, उसके चलते ही सरकार आ, हरकत में आई और उन दोनों लोगों को जो और समुदाय के थे उनको हटा दिया गया है, उस कार्य से हटा दिया गया है। हालांकि अभी भी वो मंदिर ट्रस्ट से जुड़े हुए कार्य में ही है और मुख्यमंत्री की यही दलील है कि उनको हम निकाल नहीं सकते हैं क्योंकि वो रेगुलर हो चुके हैं, लेकिन कांग्रेस ने कहीं ना कहीं ये नियुक्ति की थी, ऐसे उन्होंने दलील दी है और सवाल कांग्रेस पे ही खड़े किए कि दो।
जी अमन, जो मुख्य आपत्ति है, जो सीधे तौर पर इस पूरे मामले पर आपत्ति है, वो किस बात को लेकर है? क्योंकि subramanian swamy बीजेपी के नेता इससे पहले भी कई बार अपनी सरकार पर इस तरह के सवाल उठा चुके हैं। बात अगर उत्तराखंड की करें, जब उत्तराखंड सरकार उस वक्त देवस्थानम बोर्ड लेकर आई थी, जो अधिकार थे वो राज्य सरकार के पास आ गए थे और कुछ उस तरह का बदलाव किया गया था, उस वक्त भी subramanian swamy ने इस तरह का सवाल उठाया था और अभी भी subramanian swamy ये बात तो कह ही रहे हैं कि दो गैर हिंदू समुदाय के लोगों के पास जिम्मेदारी है। इसके अलावा वो ये भी कह रहे हैं, उनकी तरफ से जो ट्वीट किया गया है कि अब मंदिर प्रशासन को टेक ओवर राज्य सरकार कर रही है, जो कि गलत है, यानी कि जो अधिकार हैं वो अब राज्य सरकार अपने हाथ में लेना चाह रही है। तो ये दो अलग अलग बातें हैं। मुख्य तौर पर आपत्ति किस बात को लेकर?
देखिए, आपत्ति दोनों बातों को लेकर है, क्योंकि जो नियुक्ति की गई है वो सरकार के अधीन, उनका साफ सीधे तौर पर यही था कि सरकार के अधीन जब मंदिर आते हैं, मुख्यमंत्री के पास ये, क्योंकि सरकार के मंत्रियों के पास ये विभाग आता है जो लैंग्वेज और कल्चर से जुड़ा हुआ ये विभाग है, और मुख्यमंत्री के अधीन सीधे जो प्रदेश के टेम्पल्स है वो आते हैं। सरकार ने ट्रस्ट के कई टेम्पल्स हैं जो सरकार जिनको टेक ओवर भी करती है, तो सरकार ने सरकार ने इसमें हस्तक्षेप क्यों नहीं किया? सरकार ने, अगर सरकार का काम यही होता है कि अगर समुदाय से जुड़े हुए किसी की भी जो भावनाएं हैं वो आहत ना हो, और क्या सीधे तौर पर, क्योंकि सुब्रमण्यम स्वामी ऐसी चीजों पर लेकर रिलीजियस पॉइंट्स पर कहीं ना कहीं टिप्पणी और अपने विचार जो है वो रखते रहते हैं अलग-अलग समय पे, और वैसे ही तो उनका यही सीधे तौर पर टिप्पणी थी क्या जो राजनेता जुड़े हुए हैं उसमें क्या राजनेता और जो बाबू लोग हैं क्या वो मंदिर और ट्रस्ट को चलाएंगे?
जी। हम्म। ठीक।
क्योंकि डीसी कांगड़ा अगर हैं और वो ट्रस्ट, तमाम ऐसे ट्रस्ट है प्रदेश में जो कई राजनेता जिससे जुड़े हुए हैं।
हम्म। बिल्कुल देखना होगा बाकी इस पूरे मामले पर क्या, चूंकि कांग्रेस को भी एक मुद्दा मिल गया है, सरकार को, राज्य सरकार को इस पर घेरने का, और मुख्यमंत्री भी पहले से अपनी सफाई दे चुके हैं, कह चुके हैं कि 2017 में ये नियुक्ति हुई थी जब कांग्रेस थी। आपका शुक्रिया फिलहाल इस पर जुड़ने के लिए अमन, और जानकारी देने के लिए।